Good evening all of you, कैसे हैं सभी? Very good evening to all of you. बहुत दिनों बाद जो है हमारी एआरसी की क्लास जो है दोबारा कंटिन्यू हुई है, ठीक है। आज हम एआरसी की क्लास में पढ़ने वाले हैं e-governance, और आज आपको पता <coughs> चलेगा कि e-governance कितना अच्छा दे रखा है आपकी एआरसी की रिपोर्ट में। एआरसी की रिपोर्ट ये वही रिपोर्ट है जिसको बोलते हैं हम क्या, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म जो है आपकी आ, कमीशन, उसकी जो सेकंड रिपोर्ट है हम उसको पढ़ने वाले हैं। क्लियर? और ये वही रिपोर्ट भी है जिसे लोग नहीं पढ़ते हैं, कहते हैं कि भैया ये हमारे क्या है, पढ़ने के लिए ज़रूरी नहीं है इसे, ठीक है। आप जो मैं आपको जो चैप्टर पढ़ा रहा हूँ, चैप्टर के बाद में आपको बताना कि ये पढ़ने के लिए ज़रूरी है कि नहीं है, ठीक है ना। और इससे पहले इसके कम से कम पंद्रह सोलह लेक्चर आ चुके हैं, तो जो नए बच्चे हैं उन चीज़ों को भी देखें। क्लियर? वॉइस किस किस को नहीं आ रही है? आवाज़ किस किस को नहीं आ रही है? क्रिस्टल क्लियर है? ठीक है, तो रिफ्रेश करिए और स्टार्ट करते हैं आज का topic e governance. The e governance stand for E मतलब क्या होता है, electronics. Thus e governance is basically associated with carrying out the function of and achieving the result of the governance through the utilization of what has today come to be known as information and communication technology. अर्थात e-governance का मतलब है कि सरकार जो भी अपने क्रियाकलाप फंक्शन कर रही है, ठीक है, उसमें वो इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का अगर उपयोग करती है तो हम इसको e-governance कहते हैं। क्लियर? लास्ट में बताऊंगा मैं इसके नोट्स कैसे बनाए जाएंगे। अभी जो है क्लास में अगर ये पढ़िए, क्लास में कभी भी नोट्स मत बनाई करिए, ठीक है ना। और आप तो वैसे भी इंग्लिश मीडियम वाले हो, क्लास में कंसंट्रेशन और कॉन्सेप्ट को समझना चाहिए, बाद में आपको नोट्स बनाने हैं, मैं बताऊंगा कैसे, ठीक है। Information and communication technology facilitate efficient storing and retrieval of data instantly, the transmission of the information, processing of the information, fast data faster than the earlier manual system. आज हमें इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से बहुत ज़्यादा फायदे हुए हैं, जैसे कि हम बहुत छोटी सी एक चिप में कितना सारा डेटा इकट्ठा कर लेते हैं, सही है सर नो। पहले इसके लिए सरकार को कितनी सारी फाइल मेंटेन करनी पड़ती थी, पूरे क्या है गोदाम बन गए फाइलों के, अब ऐसा नहीं है, ठीक है। और उस डेटा को हम कभी भी क्या कर सकते हैं, हमें जरूरत होती है तो एक सर्च मारते हैं, वो डेटा हमारे सामने आ जाता है। क्लियर? आज हमें इंफॉर्मेशन भेज देनी है, एक सेकंड के अंदर क्या जाता है, मेल डिलीवर हो जाता है और संबंध, संबंधित अधिकारी इंफॉर्मेशन पढ़ लेता है। क्लियर? तो कुल मिला के जो है जितनी भी जो चीजें हैं ये बहुत ही फास्ट हो गई है, और फास्ट हो गई है तभी तो भैया हमें अ, सरकार सॉल्यूशन दे पाएगी सही से, सही है sir no? Clear? And taking decision, decision expeditiously मतलब बहुत ही तेज तरीके से, एंड जुडिशियली न्यायपूर्वक, increasing the transparency and enforcing accountability. और आईटी का उपयोग करने से क्या हो गया, ट्रांसपेरेंसी आ गई है। क्यों? क्योंकि हर चीज क्या है वेबसाइट पे, आप वेबसाइट पे जाके देख लो, क्लियर। और आप जो है आरटीआई फाइल कर लो, कहीं ना कहीं से आपको इन्फॉर्मेशन बहुत ही जल्दी प्रोसेस होके मिल जाएगी। क्या यहाँ तक सबको समझ में आ रहा है? Hindi medium, English medium, clear? जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं वही केवल क्लास में नोट्स बनाएं, जो जो मैं हिंदी में बोल रहा हूं उसको अपनी कॉपी में लिखते रहें, या इसी का जब आप बाद में रिकॉर्डेड वर्जन देख के भी वीडियो को रोक रोक के भी नोट्स बना सकते हो। समझ में आया? क्लियर? आगे बढ़ते हैं हम। It also help in increasing the reach of the government both geographically and demographically. भैया आईटी का यूज करेंगे, अगर अभी मुझे कहीं मेल भेजना हो अरुणाचल प्रदेश में एक सेकंड में चले जाएगा, से यस और नो। तो ये डिपेंड नहीं करता है कि भाई आपका ज्योग्राफी कोई भी है, ठीक है। डेमोग्राफिकली मतलब इस मेल को बूढ़ा भी चेक कर सकता है, जवान भी चेक कर सकते हैं, मेल भी चेक कर सकती है, फीमेल भी चेक कर सकती है। समझ में आया? यानी गवर्नमेंट की रीच बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? सही यस और नो। पहले ये सब के लिए क्या करना पड़ता था, फिजिकल जाना पड़ता था। अब सरकार को फिजिकल जाने की जरूरत नहीं है। e-governance ने इतना प्यारा चमत्कार कर दिया कि सब कुछ चीजें क्या यहीं पे आ गई हैं। The primary purpose of e governance, sorry governance is the welfare of the citizen. Governance का मेन पर्पस, मेन उद्देश्य जो होता है वो जो हमारे सिटीजन है उनका वेलफेयर होता है, उनका कल्याण करना होता है। समझ में आया? जनता का कल्याण करना ही क्या है, मेन पर्पस है आपके गवर्नेंस का। While one aspect of the governance related to the safeguarding of the legal right of the all citizen, an equally important aspect is to concern with the ensuring equitable access to the public service and the benefit of the economic growth to all. और इसके साथ-साथ एक अच्छी गवर्नेंस, एक अच्छा शासन वो होगा जो इन, हर इंसान के जो हमारे कानूनी राइट्स हैं, ठीक है ना, जो हमारे कानूनी अधिकार हैं, उनको क्या करे, प्रिजर्व करे, उनको हमें दिलाए, हमारे हक को हमारे पास पहुंचाए। और जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम आ रही है, जितनी भी पब्लिक पॉलिसी आ रही है, उनके लिए अगर हम एलिजिबल हैं तो हमें भी उस पॉलिसी का फायदा मिलना चाहिए। यानी कि सोशल जस्टिस हमारे पास तक भी पहुंचना चाहिए, जिससे हर एक इंसान की ग्रोथ होनी चाहिए। सब कुछ हिंदी में बोल रहा हूं मैं, अब हिंदी मीडियम वाला चाहे तो भैया क्लास में नोट्स बना सकता है, क्लियर। और इंग्लिश मीडियम वाले को तो कोई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि पीडीएफ इंग्लिश में आएगी आएगी, क्लास के बाद आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना, क्लियर। तो अपने हिस्से का काम करना सीखो, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि सर मुकेश सर आए और पूरी पीडीएफ हिंदी में लिखेंगे तभी हम पढ़ेंगे, तो ना मुकेश सर ऐसे आ पाएंगे और ना आप पढ़ पाओगे, ठीक है। तो लड़ाई इस चीज की मत करो, लड़ाई समझने की करो, ठीक है। कुछ आप मेहनत करो क्योंकि आप एस्पायरेंट हो, ठीक है। और हिंदी मीडियम वाले बच्चे ज्यादातर द हिंदू और एआरसी की रिपोर्ट से दूर रहते हैं, और फिर उनको नुकसान कहाँ झेलना पड़ता है, पेपर वाले दिन झेलना पड़ता है। तो मैं आपको हिंदी में ट्रांसलेट कर रहा हूं, अगर आप चाहो तो आप नोट्स बना सकते हो। और जितने भी नए बच्चे हैं, Unacademy का जो यूपीपीसीएस।
वॉरियर नाम का यूट्यूब चैनल है, वहां पे मैं डेली द हिंदू न्यूज़पेपर की एनालिसिस करता हूं डेज बाय, आप वहां पे जा सकते हो। कोई एक कमेंट बॉक्स में उस चैनल का नाम लिख दे जिससे सारे बच्चे वहां पहुंच जाएं। वो मेरा पर्सनल चैनल नहीं है, Unacademy का ही चैनल है। समझ में आया? चैनल का नाम यूपीपीसीएस वॉरियर है, ठीक है। हाँ, ये जो लिखा हुआ है, ठीक है, जो नए बच्चे हैं खासकर जो है आज जो है हमारे राजवीर भाई आए हैं, अक्षय कुमार भाई आए हैं, ठीक है ना, और जो है मैडम जो आई थी, क्लियर, वो सब जो है इसको ज्वाइन कर लें और, और भी लोगों को ज्वाइन कराएं, जिससे कि द हिंदू की एनालिसिस आपके पास शुद्ध हिंदी में आ जाए। समझ में आया? क्लियर? आगे बढ़ते हैं। During the initial stage of introduction of the ICT in governance, there was a resistance from the some quarters. जब भारत सरकार ने शुरू में इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है ना, ये जब इंट्रोड्यूस करी थी तो बहुत सारे लोगों ने इसका विरोध किया था। क्यों विरोध किया था? उन्होंने बोला कि ये बहुत ही क्या है, कठिन चीज है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स चीज है, और इसके कारण क्या होगा, बहुत सारे लोगों का काम एक कंप्यूटर करेगा और लोगों का क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट, उनकी नौकरी छिन जाएगी और अनएम्प्लॉयमेंट क्या होगा, बढ़ेगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसी आईटी ने बहुत सारे नए रोजगार भी उत्पन्न करे। से यस और नो? यानी कि जिस चीज को जब तक हम धरातल पे नहीं लाएंगे तब तक अगर हम सोचते रहे तो किसी चीज को अप्लाई कर ही नहीं पाएंगे। समझ में आया? तो आप इसको कहां पे लिखोगे? ऐसे में लिखोगे, ये ऐसे का मैटर है। Some felt that the computerization cannot work in the complex government system, that introduction of the computer would lead to the unemployment, जो मैंने हिंदी में बोला वही, and there was also serious doubt whether the government employees at all level would be able to handle computers. Fortunately, all this misgiving have proved wrong. और सौभाग्य है हमारा कि भैया ये सारी चीजें क्या हुई, गलत साबित हुई। समझ में आया? क्लियर? ऐसी अगर आज हम जो है नई नई टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, कुछ लोग हमें पीछे से पीछे खींचने की बात करते हैं। समझ में आया? तो ऐसा नहीं है, जितने उसने रोजगार छीने उससे ज्यादा रोजगार दिए भी हैं इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में। समझ में आ गया? आगे बढ़ो। इन बल्कि सर्विस सेक्टर ने जितना रोजगार दिया है उतना तो कोई देगा भी नहीं फ्यूचर में। एग्रीकल्चर की तो वैसी भी हालत खराब है, मैन्युफैक्चरिंग की वैसी हालत खराब है। आज की तारीख में the new software tool have enough flexibility to accommodate the most complex situation. Different different software आ गए, उनमें केवल आप डेटा डालो, आपका रिजल्ट, डिजायर रिजल्ट आ जाता है। आ जाता नहीं आ जाता? The new technology makes the machine human interface very user friendly. और अब इनको चलाना बहुत आसान है, ठीक है ना। आपको simple computer on off on करना आना चाहिए और कीपैड को टाइप करना आना चाहिए, बस उतना वहां पे लिखा हुआ है। यहाँ पे ये नाम भरो, यहाँ पे ये नाम भरो, पूरी रिपोर्ट तैयार। समझ में आ गया? जिसको जो है तैयार करने में बहुत ज्यादा टाइम लगता था, आज कंप्यूटर कर रहा है। द इंफॉर्मेशन, ये सब ऐसे का मटेरियल मिल रहा है आपको कंप्यूटर या आईटी पे कोई ऐसे आता है तो। Clear? The information technology and the information Technology enable service ITES sector has created millions of job beside improving uh, vastly on the service provided by government undertakings like bank, airline, railway. The e-governance is no longer as far-fetched dream. समझ में आया? यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और उससे जुड़ी हुई जो सर्विस सेक्टर की सर्विस है, उसने केवल रोजगार ही नहीं बढ़ाया है, उसके अलावा हमारी बैंकिंग सेक्टर, हमारे रेलवे को, हमारे एयरलाइन सेक्टर, इनको भी क्या दिए, एक नई सर्विस क्या दी है, एक, एक बहुत ही क्या कहते हैं, एक उम्दा दर्जे की सर्विस प्रोवाइड करने की क्या दी है, एक चांस दिया है। और ये अब e-governance को है भारत में कोई एक दूरस्थ सपना नहीं है, यानी कि अब हर कोई इसको अडॉप्ट आसानी से कर रहा है और ये क्या हो गया है, सबके लिए एक्सेसिबल हो चुका है। समझ में आया हिंदी माध्यम वालों को? क्लियर? आगे बढ़ो। वाई e governance और scope at PRI level model. Question आ सकता है मेंस में कि भैया आईटी गवर्नेंस से क्या समझते हो और पंचायत राज को ये कैसे मजबूत कर सकता है, समझ में आया? तो फ्री फरा फ्री फ्री का आपका क्या है, पका पकाया आंसर यहां से बनता है। समझना ये क्या है, एआरसी की खूबसूरती है, जो खूबसूरती आपको दिखाई नहीं जाती है, ये बहुत बड़ी क्या है, विडंबना है, ठीक है। लेकिन जब तक हम यहाँ पे जिंदा हैं, आपकी कोई भी विडंबना या कोई भी कमजोरी आपकी कमजोरी नहीं रहेगी। समझ में आया? क्लियर? चलो भैया, अब information and communication technology should be utilize by the local government in process simplification, enhancing transparency, accountability, providing service delivery of service through single window. यानी कि आईटी के द्वारा एक ऐसी क्रांति है कि जिससे हम क्या कर सकते हैं, एक पारदर्शिता ला सकते हैं। हम कठिन से कठिन प्रोसेस को है, हम क्या कर सकते हैं, उन्हें सरल बना सकते हैं और हम अपनी जिम्मेदारी इसको भी निभा सकते हैं। समझ में आया? और सर्विस डिलीवरी को, यानी कि लोगों को एक सिंगल विंडो से, एक ही पॉइंट से सारी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। Clear? The local government should become one point service center for providing the various web based and satellite based service. अब आप सोचो, आज का आधार कार्ड बनाना हो तो आपको नेट की जरूरत पड़ती है, पासपोर्ट बनाना हो तो नेट की, आधार कार्ड के बाद जो आपका वो येलो रंग का कौन सा कार्ड होता है, राशन कार्ड, तो इसकी जरूरत पड़ती है, पीडीएस का जो आता है तो इसकी जरूरत पड़ती है, बैंक में इसकी जरूरत पड़ती है। तो भैया सारी सर्विस में आपका क्या कहते हैं, इंटरनेट और कंप्यूटर की जरूरत पड़ रही कि नहीं पड़ रही है? से यस और नो? अब सोचो एक कंप्यूटर क्या कर सकता है, एक प्रिंट आउट से इतनी सारी सर्विस आपको एक ही कंप्यूटर प्रोवाइड कर सकता है। और पहले इसके लिए अलग अलग आपको अधिकारी बैठाने पड़ते थे कि ये राशन विभाग है, ये बैंक से आपका जोड़ने वाला है, ये पेंशन वाला है। अब कोई जरूरत ही नहीं है आपको, एक ही जगह से आपको सारी चीजें मिल जाती हैं, जिसको बोलते हैं कॉमन सर्विस सेंटर। होता है कि नहीं होता भैया? आपने देखा होगा ज्यादातर ये बैंकों के सामने जो है मिल जाते हैं आपको तीन चार फोटो स्टेट की दुकान वाले, जहां पे कॉमन सर्विस सेंटर मिल, मिलता है। आपको डोमिसाइल बनाना है, डेढ़ सौ रुपए उनको दो, वो आपका डोमिसाइल अप्लाई करवा देगा। आपको आय प्रमाण पत्र बनवाना है, पचास रुपए दो, आपका आय प्रमाण पत्र करवा देगा। राशन कार्ड वो करवा देगा। आयुष्मान भारत कार्ड का भी वो क्या करवा देगा, एप्लीकेशन आपका एंट्री करवा देगा। करवा देगा नहीं करवा देगा? तो जितनी भी गवर्नमेंट की स्कीम है, अब एक ही इंसान के पास क्या है, क्या है, और ऐसे क्या है, खूब सारे कॉमन सर्विस सेंटर उन्होंने बना रखे हैं, जन सेवा केंद्र है, जनों की सेवा हो रही है। और ये क्या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बिना हो सकता था? नहीं हो सकता था। समझ में आ गया त्यागी साहब? क्लियर? वो बात अलग है कि मेरठ में बहुत सारे क्या कहते हैं कॉमन सर्विस सेंटर पकड़े गए थे, जो क्या कर रहे थे, फर्जी आधार इनरोल करा रहे थे, आधार का प्रिंट आउट करा रहे थे कलर, और लोगों से पचास से लेके डेढ़ सौ रुपए ले रहे थे। ले रहे थे नहीं ले रहे थे? मुझे सब पता है मेरठ में क्या हो रहा था। चलो भैया, state government should make use of the software on fund transfer to the panchayat prepared by the Union Ministry of the Panchayati Raj for the speedy transfer of the fund. अगर हमें पंचायत को पैसा देना है, एक सॉफ्टवेयर है, उसमें पैसा डालो, सीधे उनके अकाउंट में क्रेडिट, ठीक है, पंचायत के बाद पैसा ही पहुंच गया। Steps should be taken to set up the ICT and the space technology enabled resource center at the village and the intermediate panchayat level to for the local resource mapping and generation of the local information base. इसका मतलब क्या है मेरे प्यारे भाइयों बहनों, पंचायत में आपको पता है गांव है, गांव में मान लो कि ये एक इंसान है जिसका नाम है त्यागी साहब। इन त्यागी साहब का खेत है और इसमें लगा हुआ है गन्ना। क्या लगा हुआ बच्चों? गन्ना। अब देखो क्या होगा, information and communication technology IT plus space technology. अब स्पेस टेक्नोलॉजी का मतलब क्या है? सैटेलाइट। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरठ में जो ये खेत है इनका है तो ये धरती के ऊपर ही है, तो पृथ्वी पे ही, सही है सर नो? और पृथ्वी के ऊपर आपको पता है जो सैटेलाइट होते हैं वो सारी फोटो निकाल लेते हैं, निकाल लेते नहीं निकाल लेते? तो क्या वो इनके खेत की फोटो नहीं निकाल पाएंगे? भैया कार्टोसेट लगा दो। कार्टोसेट मैंने क्या बताया था कि वो 25 सेंटीमीटर छोटी से छोटी चीज को अभी क्या कर सकता है, एक अच्छा रेजोल्यूशन कर सकता है, दुनिया में सबसे बेस्ट रेजोल्यूशन। लोग सोच रहे हैं ये 25 सेंटीमीटर क्या होता है, भैया प्लस की क्लास में आओगे तो सब पता चल जाएगा, रेगुलर फॉलो करोगे तो सब पता चल जाएगा, नहीं तो आप सरलता की तरफ भागते रहो।
तो भैया खेत का पूरा फोटो आ जाएगा, लो कभी गन्ना उगा रहे हैं, कभी गेहूं उगा रहे हैं, कभी चावल उगा रहे हैं, सब पता चल जाएगा। सही और नो? इनके खेत की लंबाई चौड़ाई पता चल जाएगी। सही और नो? क्लियर। अब यही डेटा क्या करो, आपका एसडीएम ऑफिस से कनेक्ट कर दो, ठीक है। तो पटवारी या जिसको लेखपाल करते हैं वो भी कंप्यूटर से पूरी इमेज ले सकता है कि भैया कितना इन्होंने क्या उगाया है। यही इंश्योरेंस कंपनी को दे दो तो उसको पता रहेगा कि भैया इन्होंने गन्ना उगाया है, इन केस अगर गन्ने में कुछ हो जाता है तो कितना इनको क्या करना है, क्लेम करना है, क्या इनका वैलिड क्लेम है कि नहीं है। सही है सर नो? यानी कि हम क्या कर सकते हैं, पूरी जांच ले सकते नहीं ले सकते। और एक कंप्यूटर होगा पटवारी के पास, सीधे डालेगा ये भैया किसके नाम का है खेत, इससे पहले किसके नाम का था, इसके पूरब में कौन सा खेत है, पश्चिम में कौन सा खेत है, पूरी खतौनी से लेके पूरी दुनिया जो है क्या है कंप्यूटर पे आ गई। आ गई कि नहीं आ गई? सोचो। तो पंचायत राज में हम कैसे यूज कर सकते हैं, ऐसे यूज कर सकते हैं। भैया मनरेगा हो रहा है, ठीक है, मनरेगा में भैया त्यागी साहब क्या कर रहे हैं, एक नहर खोद रहे हैं, ठीक है, तो ऊपर से लगा दो भुवन पोर्टल, जो मैंने आपको सिखाया था, सिखाया था ना भुवन वाला। तो भुवन क्या करेगा, आप जो है यहाँ पे फोटो लेके भुवन में क्या करो, अपलोड कर दो, या सैटेलाइट से देख लो कि नहर खुद भी रही है कि नहीं खुद रही है, कितनी लंबी हो गई। यानी कि पंचायत लेवल के सारे के सारे काम हम जो क्या कर सकते हैं, आईटी की तरीके से देख सकते हैं, और ट्रांसपेरेंसी भी होगी। भैया कोई सैटेलाइट से झूठ थोड़ी बोल देगा। क्या मेरी बात समझ में आया? मस्टर रोल शाबाश। यानी कि अगर क्वेश्चन आया आपके पेपर में मेंस के में कि किस तरीके से आप पंचायत इंस्टीट्यूशन में आईटी का यूज करोगे, समझा दोगे। और आज सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि पंचायत में काम नहीं होता, लेकिन ये लोग काम दिखा देते हैं, प्रधान लोग, बीडीओ लोग, जिला पंचायत अधिकारी और जिला पंचायत सदस्य दिखा देते दिखा देते, तो जितना भी फर्जी काम कर रहे हैं वो कम बंद हो जाएगा। क्लियर? क्या मेरी बात समझ में आई? और जो इनका मस्टर रोल होता है, मस्टर रोल क्या होता है ये भी मैंने आपको पढ़ा रखा है। मस्टर रोल जो होता है, जो डेली अटेंडेंस का सीट होती है, वो भी रोज क्या करो, ऑनलाइन जमा करवाओ संबंधित अधिकारी से। तो रोज का रोज जो है एसडीएम के पास पता चल जाएगा, वो एक क्लिक मारेगा कितने लोग आए थे, इतना पैसा डिसबर्स हुआ, तो सारी की सारी क्या हो जाएगी, ईमानदारी हो जाएगी। क्लियर? अगर हम करना चाहें तो। क्लियर? तो इस तरह का मॉडल आपको रखना है जो एआरसी ने बहुत पहले रख दिया था 2008 में, लेकिन अभी तक क्या है, दिक्कत यही है कि अप्लाई नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि हर बार क्या होता है, नेता लोग जीतने के बाद सब कुछ भूल जाते हैं, भूल जाते नहीं भूल जाते, बस चौथे साल में उनको याद आता है, फिर से वोट मांगते हैं और फिर आप फिर से क्या करते हो, आप उनकी सरकार बनवा देते हो। Municipal bodies should have the periodically update database of the its property. इसी तरीके से म्युनिसिपैलिटी नगर पालिका भी कर सकती है, भैया किसका मकान कहाँ है, किसका कितने गज का मकान है, किसका मकान कौन से मोहल्ले में है, कौन से वार्ड नंबर में, सब कुछ अपडेट कर सकता है, कर सकता है नहीं कर सकता, और वो सैटेलाइट से हम पकड़ सकते हैं। और ये मत सोचना सर इसके लिए तो इतना सैटेलाइट का खर्चा बता रहे हो, उतने में तो जो है कितने पटवारियों की नौकरी निकल जाएगी। अरे मेरे प्यारे भाई बहनों, सैटेलाइट ऑलरेडी लॉन्च है, ऑलरेडी वो पिक्चर भेज रही है, समझ में आया? उसके लिए कुछ हमें नया करने की जरूरत नहीं है, बस ये है कि भैया उस सैटेलाइट से गांव का रिजोल्यूशन लेना शुरू कर दो, और इसरो को परमिशन है तो सेकंडों में दूध का दूध पानी का पानी कर देगा, लेकिन आप इसरो को करने तो दो। समझ में आया? क्लियर? ये हमारी पॉलिटिकली क्या है, कमजोर विल पावर का नतीजा है कि सब कुछ होने के बाद भी क्या कर रहे हैं, अभी भी हम स्ट्रगल कर रहे हैं करप्शन से। ठीक है। Payment of the water, water charges in the urban area should be made hassle free through the information technology. और ये तो काफी हद तक हो गया है कि अब हमारा ऑनलाइन बिल पर्ची आती है उसमें पता चल जाता है इतना हमने पानी यूज किया, आता है नहीं आता, तो ये तो हो चुका है। एन एग्जॉस्टिव सर्वे, सर क्या ऐसा भी है कि ऑनलाइन एक बार लैंड रिकॉर्ड जो फिल अप हो जाता है वो चेंज नहीं हो सकता? क्यों नहीं हो सकता? तुम जब बेचोगे तो चेंज नहीं होगा। ऐसा लोग पैसा देकर गलत रिकॉर्ड, अ, फिल करवा लेते हैं और पेपर का प्रूफ फिर काम नहीं करता, ऐसा एक केस आया था। हाँ, केस तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, केस तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आपका अगर लेखपाल और एसडीएम वो अपने पे आ गए तो भैया वो फ्रॉड कर सकते हैं, सिंपल सी बात, क्लियर। आपका जो नक्शा है और जो कंप्यूटर में जो जमा है उसमें जमीन आसमान का अंतर कर सकते हैं, और बहुत लोग करते भी हैं, पकड़े भी जाते हैं, मार भी पड़ती है, लेकिन उसके बाद सुधरते नहीं है। इसका सॉल्यूशन कुछ नहीं है, इसका सॉल्यूशन यही है कि भैया क्या हो कि भैया देखो, जैसे आप ये सोचो कि अगर मान लो लेखपाल ऐसा कर रहा है, ठीक है ना, तो उसके ऊपर जो अधिकारी है कानून को वो पता करे, अगर कानून वो भी कर रहा है तो एसडीएम पता करे, अगर एसडीएम भी इसमें मिला हुआ है तो उसके ऊपर डीएम कभी ना कभी रिवेन्यू डिपार्टमेंट में जाके कुछ ना किसी पता कर ले। अब सभी मिले हुए हैं तो इसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं है। यानी कि आपका सर्वोच्च नेता है, अगर वो ही करप्शन करने बैठ गया तो क्या सॉल्यूशन है? कुछ सॉल्यूशन नहीं है। समझ में आ गया? केस लड़ो और फिर केस जीतो, क्लियर। डॉक्यूमेंट डिस्ट्रॉय कर देते हैं ऑनलाइन फिल करके, हाँ होता है ऐसा। तो ये तो केवल उस पर डिपेंड करता है कि भैया उसके बाद आप जो है केस लड़ो और अपना केस जीतो। समझ में आ गया? क्लियर? कि सबको वॉइस ब्रेक हो रही है, वॉइस ब्रेक हो रही है, अच्छा जी वॉइस ब्रेक हो रही है, एक मिनट, अरे रुको रुको, वॉइस ब्रेक, वॉइस ब्रेक रुको, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी चल रही है तो वॉइस ब्रेक आएंगे वॉइस को।
डरा मत करो, मेरी क्लास में वॉइस ब्रेक हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं, वो आम बात है। जो नए बच्चे ना, पैनिक मत हुआ करो, ठीक है, क्योंकि I am taking class from the high mountain region, okay. तो यहाँ पे कोई कनेक्शन नहीं है, बस क्लास हो रही है, बस उसी का आनंद लिया करो, ठीक है ना। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया। An exclusive survey of identity of the urban poor should be carried out with one year, within one year. The urban poor so identify, uh, may be issued multi-utility identity card by availing the benefit under the poverty alleviation program. और क्या करो, हर साल सर्वे करो, आपके शहर में जितने जितने गरीब लोग हैं उनका एक डाटा बनाओ और वो डेटा से क्या करो, उनको क्या करो, जो, अ, बीपीएल या अंत्योदय वाली स्कीम है उनको दिलाने की कोशिश करो। तो ये सब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से क्या हो सकता है, बहुत आसान हो सकता है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी यहां तक किसी को भी? सबको समझ में आ गया? क्लियर? आगे बढ़ते हैं। While dealing with illegal immigration into the Northeast, in its seventh report entitled Capacity Building of Conflict Resolution, the Commission drew up the attention towards having multi-purpose national identity card for the citizen. आप सोच रहे हो कि e-governance में अचानक से नॉर्थ ईस्ट कैसे आ गया, कहीं कुछ गलत तो नहीं है? गलत नहीं, सब कुछ सही है। यानी कि हम ये दिखा रहे हैं कि इस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का हम कैसे यूज कर सकते हैं बाहरी लोगों को पहचानने के लिए, इनफिल्ट्रेशन को रोकने के लिए। समझ में आया? नॉर्थ ईस्ट में आपको पता है कि बहुत ज्यादा इनफिल्ट्रेशन की समस्या होती है, इलीगल इमिग्रेंट आ रखे हैं वहां पे, ये मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा है, ठीक है। अब इसमें क्या है, वहां पे सरकार ने क्या करा, multipurpose national identity card use कर दिया, यानी कि एक ही कार्ड सब जगह यूज हो रहा है, वही वहां पे लोकल ट्रेन में यूज हो रहा है, वही वहां पे जो है राशन की दुकान खरीदने में हो रहा है सामान, वही वहां पे रोडवेज में यूज हो रहा है, उसी से आप सिनेमा भी देख सकते हो। क्लियर? एक ही कार्ड से सब कुछ हो रहा है। Will also function as the necessary instrument for the e-governance. It will provide user-friendly interference between the citizen and the government and will function as a deterrent for the further illegal immigration. अब आप सोचोगे कि ये सर कैसे रोकेगा, जैसे कि समझते हैं, ये हमारे अमित भाई हैं और ये हमारे आयुष भाई हैं, ये आसाम में रहते हैं, से यस और नो। जब ये आसाम में रहते हैं तो भैया ये किसी भी दुकान पे कुछ भी सामान खरीदने जा रहे हैं या किसी ट्रेन को पकड़ रहे हैं या हवाई अड्डे पे जा रहे हैं या ये पिक्चर हॉल पे जा रहे हैं या ये रोडवेज में जा रहे हैं, तो संबंधित कंडक्टर इनसे पैसे नहीं मांगेगा, वो बोलेगा अपना मल्टीपर्पस नेशनल आइडेंटिटी कार्ड दिखाओ। समझ में आया? जो हर जगह चलता है। क्लियर? अब अगर इनके पास एमएनआईसी नहीं होगा तो वो कहेगा कि भैया आप ये सर्विस अवेल नहीं कर सकते, आप ये बना के लाओ। अब ये बनवाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इनको सरकार के पास जाना पड़ेगा।
और सरकार के पास जाना पड़ेगा तो पूरा रिकॉर्ड दिखाना पड़ेगा कि कब से हम इस इलाके में हैं, हमारे माता पिता कौन है, से यस और नो। यानी कि इनके ऊपर सरदर्द है ये कि एमएनआईसी है कि नहीं है इनके पास, से यस और नो। और सरकार ने पूरा सेंट्रलाइज कर रखा है इसको होम मिनिस्ट्री से, तो क्विक एक्शन हो जाएगा। अगर किसी ने फर्जी भी बनाया तो भैया क्या करो, फटाफट चेक कर लो, उसके पूरा आ जाएगा। यानी कि अभी हमारे एक भाई ने लिखा आधार कार्ड, तो वैसा ही था ये, समझ में आज आधार कार्ड से होता है, बल्कि आधार कार्ड भी फर्जी बन रहे हैं वो बात अलग है, फर्जी एमएनआईसी कार्ड भी बने होंगे ये भी बात अलग है। लेकिन अभी हम गवर्नेंस पढ़ रहे हैं तो जो अच्छी चीज है उनको हमें पहले वैसे समझना पड़ेगा, नहीं तो फिर हम समझ ही नहीं पाएंगे। आप में से बहुत सारे लोग टाइप करने वाले होंगे तो टाइप मत करो उस चीज को, फर्जी एमएनआईसी भी बने होंगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जो सही बात है उसको हमें पढ़ना पड़ता है। अब देखो ये कितना अच्छा समझ में आया एमएनआईसी। अब आप द हिंदू पढ़ो चाहे कोई भी किताब पढ़ो, कहीं मिले ना मिले आपको यहाँ मैटर मिल गया नहीं मिल गया, एक छोटा सा कीवर्ड है आपको क्या कर सकता है, बहुत अच्छे नंबर दिलवा सकता है। इंटरनल सिक्योरिटी में भी आप लिख सकते हो एमएनआईसी को, मल्टीपर्पज नेशनल आइडेंटिटी कार्ड। समझ में आ गया, क्लियर। तो ये हथियार जो है आपको क्या देंगे, सिलेक्शन दिलाएंगे। यही हथियारों की लड़ाई प्रज्ञा ने बोला था कि the Hindu is the must, समझ में आया, गवर्नमेंट की जर्नल मस्ट है, नीति आयोग मस्ट है, यही बोला उसने, क्लियर। तो मैं कोशिश करूंगा कि नीति आयोग की भी क्या करूं, आपको पढ़ाने की कोशिश करूं। लेकिन एक बात बता दे रहा हूं आपको, अगर आप द हिंदू रेगुलर पढ़ रहे हो तो नीति आयोग की सारी चीजें द हिंदू छापता है, डरने की बात नहीं है, आप क्रॉस चेक करके देख लो, ठीक है ना। तो नीति आयोग में जो भी होता है द हिंदू पेपर तुरंत से पहले उसको छाप देता है। तो यानी कि हम अगर द हिंदू कर रहे हैं तो हम नीति आयोग भी बाय डिफॉल्ट कर रहे हैं, हम योजना भी बाय डिफॉल्ट कर रहे हैं, हम कुरुक्षेत्र भी बाय डिफॉल्ट कर रहे हैं, हम पीआईबी भी बाय डिफॉल्ट कर रहे हैं, हम पीआरएस भी बाय डिफॉल्ट कर रहे हैं। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, जिस हिंदू के पीछे सात आठ गवर्नमेंट के जर्नल्स और मैगजीन लगी पड़ी हैं, तो आपको इससे अच्छी चीज क्या मिल सकती है। बस दिक्कत यह है कि वो हिंदी में नहीं आता है, तो उसके उसको हिंदी में बताने के लिए मैं बैठा हूं, तो फिर आपको पढ़ने में क्या दिक्कत है। और द हिंदू एकदम फ्री हो रहा है, पैसे भी नहीं मांग रहे हैं आपसे। यूपीपीसीएस वॉरियर चैनल है Unacademy का, वहां पे आ जाओ, फ्री में देख लो। क्यों? क्योंकि आपके पास क्या है, पैसे की बहुत बड़ी समस्या है, क्लियर। कितने लोगों के पास समस्या है भी नहीं, लेकिन फिर भी क्या उनको पैसे की समस्या है। जब दो तीन साल बाद देखोगे कि यार साथ के सारे बन गए, हम केवल स्पेशल क्लास स्पेशल क्लास करते रहे, तो सोचेंगे यार वो तिरसठ सौ रुपये तो मांग रहे थे, प्रीलिम्स भी करा रहे थे, मेंस भी करा रहे थे, इंटरव्यू भी करा रहे थे और सिलेक्शन भी करा रहे थे, ठीक है ना, क्लियर। तो हमेशा इस चीज को याद रखना कि अगर आपके पास फाइनेंशियल फाइनेंस प्रॉब्लम नहीं है तो भैया आपको प्लस में आ जाना चाहिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा, क्लियर। काफी चीजें बदल चुकी हैं प्लस में। But sir, then what if someone illegal migrant come to the state like UP, because there is a no such provision here except North East state? तो ये कौन सी बात है?
भाई त्यागी जी इसका मतलब क्या हुआ? आप जो बात कह रहे हो वो अलग है, अभी जो हम पढ़ रहे हैं अलग है, ठीक है। मैंने क्या बोला, क्लियर, ठीक है ना। सर क्या बदला है प्लस में? बालकृष्ण दीक्षित जी कह रहे हैं क्या बदला है। चलो इसका एक जवाब आप देखो कि आपको क्या लगता है कि Unacademy प्लस में होना चाहिए, ठीक है। यानी कि अगर आप ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे हो तो जो गलत चीजें हो रही हैं या जो आपके दिमाग में बिलो स्टैंडर्ड है वो तो पता होंगी ना आपको, ठीक है, तो आप वो चीजें लिखो, ठीक है। या ये बताओ कि क्या होना चाहिए, फिर मैं जो है जो है आपकी चीजों पे क्या करूंगा, डिस्कशन करूंगा, क्योंकि ऐसे तो मैं कुछ भी बोल दूंगा आप तब भी बिलीव नहीं करोगे, ठीक है ना। तो आप बताइए आपको प्लस में क्या क्या चाहिए, फिर मैं बताऊंगा कि क्या क्या बदलाव हो चुका है, ठीक है। e-governance और इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस, और अपना माध्यम भी लिखिएगा, हिंदी माध्यम है कि आपका इंग्लिश माध्यम है, ठीक है बालकृष्ण जी। e-governance और electronic governance is basically the application of the information and communication technology. Sir I am beginner, तो यार फिर समझ में नहीं आया, फिर क्या बदला है? Unacademy पे कब से हो आप स्पेशल क्लास में? e-governance और electronic governance is basically the application of the information and communication technology to process of the smart. Smart का मतलब क्या है? S for simple, M for moral, A for accountable, R for responsive, T for transparent government. ये हो गई हमारी ऑफिशियल छोटी सी परिभाषा कि e-governance उस इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस को बोलते हैं जिसमें हम S M A R T, जिसमें सिंपल, मोरल, अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिबल और ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस की बात करते हैं। क्या ये सभी को याद हो जाएगा? स्मार्ट याद हो जाएगा? क्लियर? ठीक है। पंद्रह दिन से जुड़े हो, इस क्लास में भी जुड़ो, लास्ट में मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा आधा घंटा और दे दो, क्लास को खत्म हो जाने दो। बालकृष्ण जी आपसे मैं पूरी चीजें डिस्कस करूंगा, ठीक है ना, क्लियर। अभी तक आप पंद्रह दिन में बिल्कुल भी इंप्रेस नहीं हो ना Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म से, या अभी भी आपने नहीं सोचा है, ठीक है। तो आज मैं कुछ कोशिश करूंगा आपके डाउट क्लियर करने की। यहां तक सबको समझ में आ गया? इंट्रो में अच्छा यूज हो, इंट्रो में क्या ये है ही परिभाषा, ठीक है, परिभाषा सीधे यही छापनी है। अगर क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका बड़ा है, लॉन्ग है, ठीक है, तो आप जो है हिस्टोरिकल एस्पेक्ट दिखा सकते हो, क्लियर। स्मार्ट, हाँ स्मार्ट। आगे देखो, this would generate generally evolve the use of the ICT by the government agency for any or the all of the following region, ठीक है। Exchange of the information with citizen, businessman and the government department. हमें क्यों जरूरत है या हमें क्या कहते हैं, क्या फायदा है e-governance का? तो ये एआरसी की रिपोर्ट क्या कहती है, पहला फायदा यह है कि हम किसी भी अपने नागरिक से तुरंत क्या कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान कर सकते हैं, किसी भी बिजनेसमैन से आदान प्रदान कर सकते हैं, दो गवर्नमेंट डिपार्टमेंटों के बीच में आदान प्रदान कर सकते हैं।
Speedier and the more efficient delivery of the public service, जनमानस को हम जो भी सुविधाएं हैं बहुत ही जल्दी प्रोवाइड कर सकते हैं। इंप्रूविंग द इंटरनल एफिशिएंसी, हम अपने डिपार्टमेंट की अंदर की क्या कर सकते हैं, इफिशिएंसी को और अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि क्या है सब कुछ आईटी से चल रहा है। Reducing cost and increasing revenue, भैया पेपर वर्क करते थे, पेपर कितना नुकसान होता था, कितने सारे पेड़ कटते होंगे, इन्वायरमेंट का नुकसान, क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज से डिजास्टर आ रहे हैं, लाखों करोड़ों का नुकसान। सही है सर नो? हमने एक डेटा पढ़ा था कि भैया हम, हमने कितना अपने जीडीपी का दस परसेंट से भी ज्यादा क्या करा था, पांच साल में हमने नुकसान कर दिया था डिजास्टर से। सही है सर नो? तो कितने बड़े लेवल पे होता है डिजास्टर, क्लियर। और हमारा जब टाइम बचता है, अब एक एम्प्लॉय जो है एक कार्ड बनाने के लिए दस दिन लेता था, आज कंप्यूटर की सहायता से एक एम्प्लॉय एक दिन में हजार कार्ड छाप देता है, तो हजार लोगों को फायदा होगा नहीं होगा? सही है सर नो? हजार लोगों की इकोनॉमी चलेगी, घूम फिर के फिर वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में आएगा। सही है सर नो? भाई लोगों के काम जल्दी जल्दी होंगे तो, तो डेवलपमेंट होगा। भाई किसी, किसी ने क्या कर रखा है, जमीन का क्या कहते हैं क्लियरेंस मांगा है, पहले दो दो साल में क्लियरेंस मिलता था, अब एक एक महीने में क्लियरेंस मिल जा रहा है, तो वो उद्योगपति फटाफट उद्योग खो-, खोल लेगा, फटाफट रोजगार देगा लोगों को, देश की इकोनॉमी बढ़ेगी। सही है सर नो? क्लियर। तो भैया रिवेन्यू भी बढ़ती है और कॉस्ट भी कम होती है। रीस्ट्रक्चरिंग द एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस, पहले जो भैया हाँ हाँ कर देंगे चाय पीने वाला हिसाब, वो खत्म हो गया है, अब सब कुछ स्ट्रक्चर्ड हो गया, एक सेकंड में सब कुछ हो जाता है। और आपको दिक्कत लग रही है, आप ईमेल कर दो, टेलीग्राम कर दो, या सॉरी, अ, क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं वो, ट्विटर कर दो, दो मिनट में अधिकारी सुधर जाता है, दो मिनट में, ठीक है। Improving quality of the service, और क्वालिटी ऑफ सर्विस तो क्या है, बहुत सही हो गई है, ठीक है ना सर। अभी भी कुछ सुस्त करप्ट ऐसे हैं जिनके, हाँ वो सब चीजों को दूर रखो, ठीक है। अभी हम अच्छाई पढ़ रहे हैं तो अच्छाई ही अपने दिमाग में रखो, नहीं तो वहां पे आंसर राइटिंग नहीं कर पाओगे, तुम्हारी आत्मा से निकलेगा नहीं। सिविल सर्वेंट बनने जा रहे हो तो सबसे पहले ये मान के चलो कि जन-, जो सिस्टम चल रहा है, ठीक है, उसके हमें पहले फायदे पता होने चाहिए, फिर उसके बाद नुकसान पता होने चाहिए, ठीक है ना, क्लियर। नुकसान हर कोई लिख देता है, लेकिन उस सिस्टम की जो खासियत है ना वो कोई नहीं लिख पाता। क्यों? क्योंकि वो खासियत हमें पता चलती नहीं है, क्योंकि को, कोई उसका प्रैक्टिकल यूज करता ही नहीं है अधिकारी, और जब प्रैक्टिकल यूज अधिकारी करता ही नहीं है तो हमें सुनाई नहीं देता। हमें क्या सुनाई देता है? करप्शन, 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 तो हम भी वही करप्शन करप्शन कर देते हैं, समझ में आया? इसीलिए भारत में जो है, हम जो लोग हैं, किसी भी स्कीम के कंपोनेंट याद करने में हमें दुविधा होती है, लेकिन एग्जाम में देखो किसी भी स्कीम के पहले वो कंपोनेंट पूछता है, पूछता कि नहीं पूछता? इस बार भी भैया नेशनल जो है न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी के कंपोनेंट पूछ लिए थे, और कैसे किस तरीके से अलग है, पूछा था नहीं पूछा था? क्यों? क्योंकि हमारी साइकोलॉजी क्या है, हर स्कीम के जो ना है वो याद करने के लिए ज्यादा उपयुक्त बैठती है, क्लियर। तो ऐसी चीजों को अभी से हटाओ अगर ये एग्जाम जल्दी क्लियर करना है।
आगे देखो, एपीजे अब्दुल कलाम ने क्या इतनी बड़ी बात बोली थी, फ्री के देखो आपको कितनी प्यारी चीज मिल रही है। इन्होंने बोला था ये transparent smart e governance with seamless access, secure and authentic flow of the information, crossing the interdepartmental barrier and providing a fair and unbiased service to the citizen. इन्होंने बोला था कि e-governance का भारत के संदर्भ में यह मतलब है कि एक पारदर्शिता, पारदर्शिता वाली, ठीक है, एक स्मार्ट, ठीक है, एक सुरक्षित, एक, अ, वैधानिक, एक ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन को फ्लो करना विभिन्न विभिन्न डिपार्टमेंट के बीच में, डिपार्टमेंट से सिटीजन के बीच में, और बिना किसी पक्षपात के, इसको बोलते हैं e-governance करना। तो जो मैंने हिंदी में बोला है आप उसको रिकॉर्डेड वर्जन में जाके सुन लेना, यही इसका अर्थ निकलेगा। तो एपीजे अब्दुल कलाम के लिए लिख देंगे, कोई काट भी नहीं पाएगा। सही है सर नो भैया, इसीलिए रैंक लगती है मेरी क्लास से। क्लियर? एक बार जब उधर प्लस में जाके देखोगे सारा नजरिया बदल जाएगा, किस लेवल का पढ़ रहे हैं हम, नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। और जो बच्चे आंसर राइटिंग लगाते हैं उनके आंसर देख लेना, आपको खुद पता चल जाएगा। टॉपर की कॉपी से कम कॉपी नहीं हो रही इस समय, जो बच्चे बिग पिक्चर के नोट्स बना रहे हैं, ठीक है ना। Stages of e governance, e governance की कौन कौन सी स्टेजेज होती है, बिल्कुल पूछ सकता है 5 नंबर में। पहली है कंप्यूटराइजेशन, कंप्यूटर का होना बहुत जरूरी है। सही है सर नो? क्या कंप्यूटर के बिना या क्या लैपटॉप के बिना e-governance हो सकता है? नहीं हो सकता ना। तो कभी उन्होंने स्टेजेस ऑफ e-governance पूछ ली तो हम सोचे क्या लिखे, अरे यही चीज लिखनी है जो स्लाइड में लिखी है, ठीक है ना, क्योंकि आपके में पूरी एक यूनिट है e-governance की। स्टेजेस ऑफ e-governance में पहली स्टेज में आपको चाहिए कंप्यूटर्स, क्या चाहिए आपको? लैपटॉप्स चाहिए, पेन टैब चाहिए, नेटवर्किंग, अब भैया इंटरनेट चाहिए कि नहीं चाहिए? सही है सर नो? क्लियर? या एक कंप्यूटर को आप दूसरे कंप्यूटर से जोड़ रहे हो, तीसरे कंप्यूटर से जोड़ रहे हो, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऑनलाइन प्रेजेंस होनी चाहिए आपकी एंड ऑनलाइन इंटरेक्टिविटी होनी चाहिए। तो ये जब चा, चारों चीजें होंगी तब आपकी e-governance पूरी अच्छी तरह बैठेगी, और चारों चीजें आपको पता ही है, तो कुछ नया आपने सीखा नहीं, यानी कि जो आपके दिमाग में था आपने खुद ही इंपावर करके लिख दिया, समझ में आया? और इसी के लिए लोग आपको डराते हैं। e-governance मॉड्यूल चल रहा है 15 दिन का, इतने मोटे नोट्स पढ़ा दिए, e-governance क्वेश्चन आना एक छोटा सा जो आसानी से हो सकता है, हो सकता है नहीं हो सकता? क्लियर? पीछे वाला लिख लेना यार क्लास करके। यही तो क्या है, अलग-अलग चीजें हैं जो क्या है। अब है टाइप ऑफ द इंटरेक्शन, अब इसको ही बच्चे याद करते हैं, अब इसको क्या याद करना मैं बताऊं, चलो जैसे कि मान लो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, ठीक है। अब इंटरेक्शन हमें सोचने हैं कि एक कंप्यूटर या एक लैपटॉप से हम कितने ज्यादा इंटरेक्शन कर सकते हैं। क्लियर? समझने की कोशिश करें। हम इसको बिल्कुल याद नहीं करते, हमने ऐसे क्रॉस मार दिया इस पे, नहीं रटना हमें, हम भूल गए सब कुछ। अब समझते हैं, हमारे पास एक कंप्यूटर है, सब अपने अपने दिमाग में सोचो हमारे पास एक कंप्यूटर है, ठीक है ना। अब उस कंप्यूटर से किस किस के बीच में इंटरेक्शन हो सकता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का home ministry, government of India की फाइनेंस मिनिस्टर से, फाइनेंस मिनिस्ट्री से कुछ मेलबाजी कर सकती है कि नहीं कर सकती है, कि भैया कितना, कितने हवाई जहाज खरीद रहे हो, सिक्योरिटी मेंटेन होगी कि नहीं होगी, यानी कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट हो रहा है इंटरेक्शन। पहला इंटरेक्शन सबको समझ में आ गया। दूसरा जो है क्या हो सकता है, ये सरकार का क्या है, कोई मिनिस्ट्री है, मान लेते हैं मिनिस्ट्री ऑफ क्या है आपकी वाटर रिसोर्सेस है, तो ये अगर हमारे घर में पानी लगाएगी तो भैया हम यहाँ पे एक एप्लीकेशन डाल लें ऑनलाइन, ठीक है, अपने घर पे बैठे लैपटॉप से, तो आप कौन हो, सिटीजन, तो ये वाला इंटरेक्शन कौन सा कहलाएगा, गवर्नमेंट टू सिटीजन कहलाएगा। या मान लो आपने पासपोर्ट अप्लाई करना है, आजकल ऑनलाइन पासपोर्ट हो रहे हैं, तो आप जहां से अप्लाई कर रहे हो वो आप सिटीजन हो, गवर्नमेंट की वेबसाइट पे कर रहे हो वो सरकार है, तो ये इंटरेक्शन कौन सा हुआ, गवर्नमेंट टू सिटीजन हुआ। क्लियर? अब गवर्नमेंट टू बिजनेस कर देते हैं। भैया आपको पता है कि कितने सारे बिजनेसमैन हैं, उनको अलग अलग लाइसेंस लेने पड़ते हैं, लेने पड़ते नहीं लेने पड़ते, उनको जीएसटी फाइलिंग करनी पड़ती है, भैया करनी पड़ती नहीं करती, करनी पड़ती है। तो अगर आप जो हो, ये हमारे कौन है, तुषार भाई हैं, ये अच्छे खासे बिजनेसमैन हैं, तो इनको हर तीसरे महीने जो है जीएसटी फाइल करना है, तो ये इनकम टैक्स जीएसटी की साइट खोलेंगे, खोलेंगे नहीं खोलेंगे, और उसमें सारा डेटा भरेंगे। तो ये कौन है खोलने वाले, बिजनेसमैन, और कहां पे कर रहे हैं, सरकार की वेबसाइट में। तो ये इंटरेक्शन कौन सा हुआ, गवर्नमेंट टू बिजनेस हुआ कि नहीं हुआ, से यस और नो। अब ये है कोई क्या कहते हैं आपका गवर्नमेंट की वेबसाइट, ठीक है, किसकी वेबसाइट है, मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल डेवलपमेंट की। क्लियर? और आप में से कोई मीनाक्षी जी सोच लेते हैं कि ये गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हैं, अब इनको छुट्टी लेनी है, तो छुट्टी भी तो ऑनलाइन अप्लाई करनी पड़ती है, ठीक है। तो ये क्या कर रही है, एक एम्प्लॉइज किससे इंटरेक्शन कर रहा है, अपनी गवर्नमेंट से इंटरेक्शन कर रहा है कि नहीं कर रहा, तो ये कौन सा इंटरेक्शन हुआ, गवर्नमेंट टू एम्प्लॉइज। इसी बात के आपसे पैसे ले रहे हैं फ्री फालतू के। अब आप एग्जाम्पल भी लिख सकते हो। क्या आप सभी का दिमाग खुला? अगर आपसे कोई पूछे what is the e governance practically, तो ये लपेट दो, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, दस एग्जाम्पल दे सकते हो आप, government to citizen, government to business, government to employment. समझ में आ गया? दुनिया भर के आप दे सकते हो। इंपोर्टर एक्सपोर्टर क्या करते हैं, जैसे इंपोर्ट आने वाला होता है उससे पहले ड्यूटी फाइल करवाते नहीं करवाते, किस पे करवाते हैं, किस पे करवाते हैं, आइस गेट पे। और आइस गेट क्या है, मिनिस्ट्री का है। तो भैया क्या है, बिजनेसमैन और गवर्नमेंट के बीच में क्या हो रहा है, e-governance तो हो रहा है। यही तो बच्चों e-governance है, कुछ अलग से थोड़ी है।
अरे मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मैं यहाँ से आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, और आप वहाँ से पढ़ रहे हो, चाहे अपने मोबाइल से पढ़ रहे हो चाहे लैपटॉप से पढ़ रहे हो। अगर मैं आपको क्या मानूं, सिटीजन मानूं, और मैं खुद अपने आप को क्या मानूं, सरकार मानूं, तो ये कौन सा है, सरकार टू सिटीजन इंटरेक्शन है। सही है सर नो? ठीक है सर, ये सब टाइप ऑफ नेटवर्किंग भी सेम है, बिल्कुल सही बात है, तो डरना नहीं है, समझ में आ गया? आगे बढ़ो। देखो बेनिफिट ऑफ e-governance, सीधे सीधे सबसे अच्छे बेनिफिट इन्होंने दे रखे हैं, तो सीधे इन पॉइंटों को क्या कर देना है, आपको याद कर देना है। सबसे पहला बेनिफिट है इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल क्या बेनिफिट हो सकता है? सोचो कि भैया आप एक जो है आपकी जॉब लग गई है, सबके सब लोग एसडीएम बन गए। अब जिस भी आप तहसील में गए, अब वहाँ पे क्या करा आपने, e-governance लगवाया, यानी कि कंप्यूटर खरीदवा दिए, इंटरनेट कनेक्शन लगवा दिया, सब लोग कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं। समझ में आ गया? तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, सबसे पहला फायदा क्या होगा, इंटरनली जो आपके डिपार्टमेंट के अंदर हो रहा है, और एक एक्सटर्नली जो जनता को दिखेगा। तो दो वे में आपको क्या करना है, e-governance के फायदे दिखाने हैं आज से। इससे पहले अगर मैं भी पढ़ाता था तो e-governance के सीधे फायदे लिखवाता था, लेकिन एआरसी ने मेरी भी आँख खोल दी और आपकी भी आँख खोल दी। यही तो टॉपर और उसमें अंतर है मेरे भाइयों बहनों, लिखते सभी हैं। समझ में आया? प्रिसीजन, जिसका प्रेजेंटेशन बढ़िया है वही ले गया भैया वर्ल्ड कप। तो पहला वर्ल्ड कप हमारा बच्चा लेके जाएगा इंटरनली लिख के। अवॉइडेंस ऑफ द डुप्लीकेशन, यानी आपके विभाग में जितनी भी चीज है अब वो डबल डबल नहीं होंगी। ये नहीं कि शर्मा जी के रजिस्टर में भी एंट्री है, वर्मा जी के रजिस्टर में भी एंट्री है, और तो और चतुर्वेदी साहब के में भी एंट्री है। आप वहाँ पे एसडीएम हो गए, पगला गए यार, मेरे आने से पहले होता क्या था, अब क्या है। अगर आपकी एंट्री होगी भी तो एक क्लिक मारोगे तीन तीन जगह आ जाएगी, दो जने वाले अपना डिलीट कर देंगे, एक जगह ही रहेगी entry. Reducing the transaction cost, समय बचेगा, पैसा बचेगा। सिंप्लीफाइंग द ब्यूरोक्रेटिक प्रोसेस, लोग बोलेंगे क्या एसडीएम आया इस बार, क्या डिप्टी कलेक्टर आया, सब कुछ सिंप्लीफाई हो गया है। आपने एक सीधे एक को बोला, घंटी बजाई, हाँ शर्मा जी से बोलना वो मेल करे, फटाफट मेल आ गया, आपने डीएम को भेज दिया। डीएम भी बोल रहा है यार पहले तो मुझे ये कागज में आता था दो दो दिन में, अभी एक सेकंड में आ गया। समझ में आया? क्लियर? ग्रेट इफिशियंसी, इफिशियंसी तो बढ़ गई। Great coordination and communication, transparency आ गई, इंफॉर्मेशन शेयर बिटवीन एजेंसी हो गई, एजेंसी मतलब इंटरनली, ठीक है। जैसे मान लो एक एसडीएम ऑफिस को राशन वाले विभाग से भी बात करनी होती है, होती नहीं होती, समाज कल्याण वाले से भी बात करनी होती नहीं होती है, क्लियर। तो वो इंटरनल भी क्या है, फटाफट कोऑर्डिनेट कर लेंगे। और security of the information and management है, सब कुछ ईमेल में हो रहा है। ऐसा नहीं कि भैया आपने चिट्ठी लिखी, रास्ते में ही आपके जो है चपरासी ने चिट्ठी खोल के एक स्क्रीनशॉट खींचा, ठीक है, और चिट्ठी बंद करके दे आया। क्लियर? दस दिन बाद आपके पास फोन आ रहा है कि सर उस दिन आपने जो है चिट्ठी भेजी थी, वो चिट्ठी की फोटो स्टेट ये है, दस हजार रुपए दे दो नहीं तो चिट्ठी क्या हो जाएगी, अखबार में रिलीज हो जाएगी। आपका भी दिमाग खराब। भैया ऐसा होता है, समझ में आ गया? वैसी की वैसी चिपका के रख देते थे भैया। इंफॉर्मेशन आउट कैसे होती थी? ऐसी होती थी इंफॉर्मेशन आउट। अब कोई मतलब नहीं है, आपने मेल कर दिया है भैया, मेल को कोई बीच में रोक के देख सकता है कि ये मेल जा रहा है, रोको इसे, इसमें क्या लिखा है? नहीं। यानी कि क्या है, सिक्योरिटी ऑफ द इंफॉर्मेशन है, अनटिल एंड अनलेस अपने आपने उसको अपनी आईडी का एक्सेस दे रखा हो तो। समझ में आया? और एक्सेस भी दे रखा होगा तो आप प्रॉपर उसे डेलीगेट करोगे और उस टाइम पीरियड में जो भी दिक्कत होगी तो वो उसकी जिम्मेदारी आएगी, तो वो ऐसा कभी रिस्क लेगा ही नहीं। समझ में आ गया? क्लियर? ठीक है, चिट्ठी तो फाड़ के आप आंख भी लगा सकते हो, लेकिन डेटा जो है अगर वो डिलीट भी हो गया फिर से रिट्राइव हो सकता है। अब ये मत सोचना कि आपने मेल डिलीट कर दिया तो कभी नहीं होगा। क्लियर? वो मेल जो है तीस दिन तक जिंदा रहता है, समझ में आया? ऐसा बैकअप मारेंगे कि आपकी जिंदगी बैकअप हो जाएगी। क्लियर? अब आ जाओ एक्सटर्नली। अब आप ऑफिस में पहुंच गए थे, आपने अपने एसडीएम ऑफिस में पूरा कर दिया, बढ़िया। अब फायदा क्या होगा? फास्ट डिलीवरी सर्विस। भैया किसी को अपना आधार का कुछ दिक्कत है फटाफट हो जाएगा, किसी को लाइसेंस बनवाना बंदूक का फटाफट हो जाएगा, सब कुछ बढ़िया हो जाएगा। बोले इस बार एसडीएम साहब बहुत बढ़िया आए हैं, लाइन में तो लगना ही नहीं पड़ रहा है। समझ में आया? बिहार की लैंग्वेज में क्या बोलेंगे बच्चों, क्या कर दिया, गर्दा उठा दिया। सही है सुनो, कल न्यूज में बहुत चल रहा था, बिहार में कावा गर्दावा, ठीक है ना। फिर ग्रेटर इफिकेसी, इंक्रीज फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है, इनोवेशन, सब चमत्कार ही चमत्कार हो रहा है, ठीक है, पार्टिसिपेशन हो रहा है, लोग भी आपके पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सिटीजन एम्पावरमेंट हो रहे हैं, लोग भी सीख रहे हैं कि अरे नहीं हमें नहीं जाना अभी धूप में, यहीं से मोबाइल से हम डाउनलोड कर सकते हैं, डीएम साहब ने तो ऐप भी बना दिया है, तो सिटीजन भी क्या हो रहा है, एम्पावर्ड हो रहे हैं नहीं ऐप चलाने के लिए। सही है और नो? क्लियर? फिर उसके बाद सिटीजन पार्टिसिपेशन, आपको पता है हर बार जो है तहसील दिवस बनता है, उस समय लोगों को बुलाया जाता है, एक इंसान नहीं पहुंचता है। फिर क्या होता है, एसडीएम साहब अपने ही दल बदल जो जितने भी होते हैं उनके संग, उन्हीं के संग फोटो खींच के डीएम ऑफिस में भिजवा देते हैं कि आज हमने तहसील दिवस मनाया। समझ में आया? क्यों? क्योंकि लोगों को मतलब ही नहीं। आप में से कितने लोग तहसील दिवस में जाते हो? दो, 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 दूसरों की छोड़ो, अपनी बताओ। अनटिल एंड अनलेस आपका कोई माता पिता तहसील में हो तो फिर भी भीड़ बढ़ाने के लिए आपको बुला लिया, क्योंकि उस दिन मिठाई भी बंटती है। समझ में आया? लेकिन प्रॉपर लोग नहीं जाते क्योंकि लोगों को मतलब नहीं है। लोगों ने पहले क्या रखा है, यहाँ जाने से अच्छा तो बिचौलिया को बोल दो वो काम करवा देगा। समझ में आया? लेकिन जब इन, ये आईटी का उपयोग सही से करवाओगे तो बच्चों क्या होगा, फायदा होगा। लोग आपकी एक मेल पे आएंगे, सबके मोबाइल में मैसेज आ जाएगा कल तहसील दिवस है, ठीक है, आप सभी सादर आमंत्रित हैं, तो लोग खुल के जाएंगे वहां पे। क्या मेरी बात समझ में आ गई? क्लियर?
हाँ, कोई नहीं जाता तो कोई बात नहीं, हम जाएंगे। आप लोग ऐसे एसडीएम बनोगे कि क्रांतिकारी ला दोगे। समझ में आ गया? डरने की बात नहीं है कुछ भी। यहां तक सबको समझ में आया? कोई दिक्कत किसी को? ठीक है, चलो भैया, मंडल मंगल दिवस थाना दिवस, ठीक है, चलो भैया आगे बढ़ते हैं। सीधे आपको ये दो फायदे लिखने हैं। भारत में देखो, अब भारत में e-governance कब आया? कल को मान को मान लेते हैं क्वेश्चन आ जाता है कि explain the evolutionary process of e governance in India. Sir पकड़ के बैठ जाओगे कि भैया हमने तो e-governance पढ़ा था, इस e-governance का उद्गम कैसे हुआ पता नहीं। फिर लोग क्या लिखेंगे, एलपीजी के बाद जो है भारत में क्या हुआ, कंप्यूटर खरीदे गए और ऐसे हुआ। नहीं बच्चों, ऐसे नंबर नहीं मिलेंगे। आज ईमानदारी से बताना, ये तीन स्लाइड में पढ़ाऊंगा इवोल्यूशन, मतलब कैसे उद्गम हुआ e-governance का। फिर ईमानदारी से बताना कि क्या आपको ये सारी चीजें पता थी। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। मिस्टेक जो करी है उन्हें एक्सेप्ट करना सीखो, तभी आगे बढ़ोगे, हवा में मत बोलना। Recognize the increasing importance of the electronics and the government of India has established a department of established uh, electronics in 1970. जैसे जैसे भारत सरकार को लगा कि भैया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की क्रांति आ रही है, तो सबसे पहले 1970 में भारत सरकार ने डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स खोला। अभी भी मिनिस्ट्री नहीं बनी है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है नेशनल इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, जिसका नाम हर किसी को पता है, एनआईसी, ये 1977 में आया। और इसको बोलते हैं पहला मेजर स्टेप किसका, e-governance का भारत में। सर हमें तो पता था कि उन्नीस सौ पचानवे में पहला कंप्यूटर आया देश में, बहुत बढ़िया, कंप्यूटर सही में तभी आएगा, अभी उससे पहले का माहौल आ रहा है, ठीक है ना। बिहार में क्या हुआ, गर्दा हुआ, समझ में आया? तो हमारी क्लास में क्या हुआ, गर्दा हुआ। यहां तक सबको समझ में आ गया, क्लियर? उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर याद करने में क्या दिक्कत है? और प्रीलिम्स और मजबूत आ रहा है। कल को आपका क्वेश्चन आ जाता है नेशनल इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिक्स सेंटर कब बना था, उन्नीस सौ पचहत्तर, छिहत्तर, सत्तर, अठहत्तर, तुक्का मारेंगे लोग, हमारे बच्चे सीधे सतहत्तर पे लगाएंगे। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेंस की तैयारी करने से दस से पंद्रह क्वेश्चन एक्स्ट्रा टाइम करते हैं प्रीलिम्स में, और प्रीलिम्स भी मैं खुद ही पढ़ाऊंगा, समझ में आया? ऐसा नहीं कि खाली मैं मेंस का टीचर हूं, मेंस मेंस चिल्ला रहा हूं कि भाई भाई मेंस पढ़ना चाहिए, मेंस पढ़ना चाहिए, मैं वो नहीं हूं। मैं खुद से अपने दम पे प्रीलिम्स पढ़ाऊंगा और प्रीलिम्स के सारे सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा। इंडियन पॉलिटी ऑलरेडी पढ़ा दिया है, समझ में आया? और वहां पे स्ट्राइकिंग रेट ऐसा होता है, पूरे उत्तर प्रदेश में किसी का स्ट्राइकिंग रेट इतना नहीं होता, डेढ़ सौ में से एक सौ पैंतीस क्वेश्चन। समझ में आ गया?
आगे देखो भैया, 1970 पे आ गए, 1977 पे आ गए हम, 70 और 7 70। फिर उसके बाद क्या हुआ, e-governance का पहला स्टेप था, लेकिन उसके बाद भी मेन थ्रस्ट, असली धक्का या असली जो है हमने आ, क्या कहते हैं कदम उठाया कब e-governance का, जब हमने N I C N E T launch करा 1987 में। और ये बहुत लोगों की डेट ऑफ बर्थ भी होगी, इसका मतलब क्या है, नेशनल क्या है आपकी, इसकी इसकी फुल फॉर्म किसी को पता है, नेशनल क्या इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, क्लियर, इस तरीके से इसकी फुल फॉर्म है। कहां गई फुल फॉर्म इसकी, एक सेकंड रुको, ये कोई गूगल करके देखो इसकी, ठीक है। ये जो, हाँ ये है ना, national satellite based computer network जो है हमने 1987 में लाया, और ये पहला जो है हमारा क्या था आपका कदम था, क्लियर। फिर उसके बाद this was followed by the launch of the district information system of the national informatics system, यानी कि क्या है ये डी की जगह क्या, वहां पे एन की जगह क्या आ गया, डी आई एस आ गया, मतलब पहले N I C N E T ये बना 1987 में, उसके बाद बना D I S N I C, clear. और इस प्रोग्राम ने क्या करा, जितने भी जिला के मुख्यालय थे वहां पे कंप्यूटर की स्थापना करी, वहां पे उनको हार्डवेयर प्रोवाइड कराया गया, सॉफ्टवेयर प्रोवाइड किया गया, किसके द्वारा, प्रदेश सरकार के द्वारा, क्लियर। और फिर उसके बाद 1990 तक सारी की सारे जिले को राजधानी, प्रदेश की राजधानियों से कनेक्ट कर दिया गया। तो ये एक असली स्टेप था e-governance का भारत में। मैं फिर बता रहा हूं, 1970 में हमने डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स खोला, 1977 में हमने एनआईसी खोला, फिर हमने एनआईसी एनईटी 1987 में खोला, फिर उसके बाद हमने जितने भी जिले के हेडक्वार्टर थे उनको इंटरनेट और कंप्यूटर से कनेक्ट करा और प्रदेश सरकार ने इसकी सहायता करी, और अगले चरण में हमने सारे जिले को स्टेट की कैपिटल से जोड़ दिया। यहां तक सबको समझ में आया, क्लियर? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? आगे बढ़ो। थोड़ा नाम टफ है लेकिन लिख लिख के याद करोगे तो सब कुछ हो जाएगा। फिर उन्नीस, अभी भी खत्म नहीं हुआ है, फिर 1999 में Union Ministry of Information and Technology was created. तो जिस मिनिस्ट्री की आप आज बात करते हो ये 1999 में बनी थी। और 2000 में सरकार ने 12 पॉइंट मिनिमम एजेंडा दिया था e-governance का, जो आइडेंटिफाई किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इंप्लीमेंट करने के लिए सारी यूनियन टेरिटरी और मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट में। ये है असली orientation e governance in India. सबको समझ में आया? नहीं समझ में आया तो एक बार याद करना। 1970, 1970 डिपार्टमेंट खुला, 77 में क्या खुला आपका, एनआईसी खुला, फिर आपका एनआईसी एनई एट बना 87 में, फिर जिले से कनेक्ट हुआ, जिले के बाद स्टेट से कनेक्ट हुआ, फिर 99 में मिनिस्ट्री बनी और 2000 में क्या हुआ, 12 पॉइंट एजेंडा आया। अब बताओ अगर ऐसे लिखोगे तब ज्यादा नंबर मिलेंगे या आप सोचोगे कि एलपीजी के बाद हमने कंप्यूटर की क्रांति लाई तो लिखोगे। अब ये बताओ, अब इसमें एग्जामिनर या यूपीपीसीएस की क्या गलती? अगर आपके सिलेबस में e-governance दे रखा है तो क्या यूपीपीसीएस को यह हक नहीं है कि वो एक क्वेश्चन ऐसा पूछ दे कि भारत में जो है आ, क्या कहते हैं आईटी क्रांति और e-governance कैसे आई? अब अब ये बताओ ईमानदारी से, इतना किसने पढ़ा था? इतना किसने पढ़ा था ये बताओ? पढ़ा था किसी ने? कोई कंप्यूटर इंजीनियरिंग वाला होगा तो उसने भी पढ़ा होगा, लेकिन इतना भी नहीं पढ़ा होगा कि पहले वो डिपार्टमेंट था, फिर वो मिनिस्ट्री बनी और फिर ट्वेल्व पॉइंट एजेंडा आए। समझ में आया? तो भैया एक बार एआरसी की जय जयकार तो लगा दो, एआरसी का ताली से स्वागत कर दो। ये मैं नहीं पढ़ा रहा, ये एआरसी पढ़ा रही है। इसमें किसी भी लेक्चर का श्रेय मैं नहीं ले रहा हूं। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी गवर्नमेंट की साइड पढ़ा रहा हूं मैं। समझ में आया? इसमें मेरा इनोवेशन ही नहीं है। मेरा इनोवेशन खाली इतना ही है कि ये मैं चीज आपके सामने लाके रख रहा हूं कि जो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, जो रैंक लगा रही है। विडंबना यही है कि बड़े-बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट इसको पढ़ने के लिए क्यों मना करते हैं, मुझे समझ में नहीं आता। समझ में आया? अब खुद देख लो। और सबसे बड़ी बात मेरे प्यारे भाइयों बहनों, ये एआरसी की रिपोर्ट हिंदी माध्यम वालों के लिए हिंदी में भी आती है। अब आप बताओ, समझ में आया? हिंदी में भी आती है, क्लियर। और इससे पहले हमने 16-17 लेक्चर कर रखे हैं, ईमानदारी से कह रहा हूं, जो भी आपका पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 और पेपर 4 का जीएस का मेंस का सिलेबस है, उसका 45% से भी ज्यादा मैटर एआरसी खुद अकेले दम पे कवर करती है। समझ में आया? एआरसी में क्या नहीं है ये बताओ। साइक्लोन है, डिजास्टर मैनेजमेंट है, समझ में आ गया। और आपके इसमें क्या है आपका, अच्छा आपका आजकल क्लास बंद होने का मैसेज आने लग गया है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, पुलिस रिफॉर्म है, पूरी गवर्नेंस है, पूरी न्यायपालिका है, पूरी इंटरनल सिक्योरिटी है, सुनते जाओ, पूरा एग्रीकल्चर है, पूरा इंटरनेशनल ट्रेड है, पूरा टेररिज्म है, ठीक है, पूरा पेपर 4 एथिक्स है, पेपर 4 तो शत प्रतिशत है। समझ में आया? क्लियर? तो भैया इससे अच्छा क्या मिलेगा आपको, एक बार जाके देखना। और जो फ्री में पड़ा हुआ मैटर, लेकिन अगर एक कोचिंग वाले बता देंगे आपको तो फिर उनकी दुकानें कैसे चलेंगी। समझ में आ गया? और दुकान चलने से भी पहले सबसे बड़ी बात यह है, दुकान तो बाद में चलती है लोगों की, ये बच्चों एक एक चैप्टर जो है ढाई ढाई सौ पन्ने का है, क्लियर। और अगर हम पूरी एआरसी की रिपोर्ट को देखें, सेकंड रिपोर्ट को, तो इतनी मोटी है, और इसको पढ़ाने के लिए बहुत बड़ा क्या चाहिए, धैर्य चाहिए। समझ में आया? और मैं पूरे धैर्य से पढ़ा रहा हूं, जब तक खत्म नहीं होगी तब तक पढ़ाता रहूंगा। मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कम बच्चे देखें कि ज्यादा बच्चे देखें। मुझे उस दिन से फर्क पड़ता है कि जिस दिन पेपर आएगा तो मेरे बच्चे कितना हंसेंगे और कितना रैंक में नाम लाएंगे फाइनली। समझ में आ गया? क्लियर? आगे देखते हैं।
अब हम कुछ प्रोजेक्ट देख रहे हैं मेरे प्यारे भाइयों बहनों कि जो हमने e-governance के सक्सेसफुल प्रोजेक्ट है जो हमें अपनी आंसर राइटिंग में हंड्रेड परसेंट लिखने हैं। एक है भूमि प्रोजेक्ट, ये आपने सबने पढ़ा होगा, नोट्स में सबके मिल जाता है कोचिंग वालों के, कि लैंड रिकॉर्ड्स के जो, जो, जो भी लैंड रिकॉर्ड है उनको कंप्यूटराइज किया गया कर्नाटका में, ठीक है। इसको मिरर प्रिंसिपल भी बोलते हैं, मिरर मतलब जैसा वहां है वही कंप्यूटर में दिखाना, ठीक है। तो एक e-governance का मॉडल याद कर लोगे। दूसरा e-governance का मॉडल है बच्चों ज्ञान दूत। सर इंटरनल सर इंटर, इंटरनेट प्रॉब्लम से रिकॉर्डिंग, इंटरनेट प्रॉब्लम सी, अच्छा सी रिकॉर्डिंग, ठीक है, आप जा सकती हो। म-, मध्य प्रदेश सरकार ने क्या करा, धार डिस्ट्रिक्ट में दो हज़ार में, ठीक है, एक ये प्रोजेक्ट लाया। इनके क्या थे, दो इनके उद्देश्य थे। पहला, सारे लोगों को सरकार की रिलीवेंट, अ, जितनी भी स्कीम है उनकी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, क्लियर, और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और रूरल पॉपुलेशन, इन दोनों के बीच में एक बिचौलिए की तरह काम करना, समझ में आया। और ये बहुत ही सक्सेसफुल मॉडल था ज्ञान दूत, क्लियर। तीसरा मॉडल याद करो उत्तर प्रदेश का लोकवानी मॉडल। ये सब फ्री, फ्री के नंबर मिल रहे हैं आपको, किसी की कॉपी में नहीं होता भैया। लोकवानी मॉडल जो है ये उत्तर प्रदेश का पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का था, ये सीतापुर जिले उत्तर प्रदेश में दो हज़ार चार में किया गया था। ये जो है आपको सिंगल विंडो प्रोवाइड करता था, जितने भी पब्लिक को शिकायत है वो कर लो, लैंड रिकॉर्ड भी यहीं पे हो जाते थे, और जितनी भी इसेंशियल सर्विस है वो सब जो है आपको लोकवानी प्रोजेक्ट में दी गई थी, क्लियर। फिर उसके बाद आपका अगला प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट फ्रेंड्स इन केरला। सब कोचिंग वाले यहीं से छापते हैं, एआरसी से, समझ में आ गया, क्लियर। अब आपको सबकी पोल खुल रही होगी, क्लियर। अब फ्रेंड्स पोर्टल जो है, प्रोजेक्ट जो है केरला का, वो क्या है, एफ से फास्ट, आर से रिलायबल, आई से इंस्टेंट, ई से एफिशिएंसी, एन से नेटवर्क फॉर डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस। यानी कि उन्होंने सिंगल विंडो फैसिलिटी करी थी, जिससे जो सिटीजन है वो अपने टैक्स भी पे कर सकते थे, फाइनेंशियल ड्यू भी देख सकते थे, क्लियर। तो ये बहुत अच्छा क्या था, सक्सेसफुल मॉडल था e-governance का। क्या मेरी बात समझ में आई? ई मित्रा प्रोजेक्ट और द राजस्थान, ये तो राजस्थान पीसीएस में भी आया था। इसमें जो है आपका लोक मित्रा और जन मित्रा दो पायलट प्रोजेक्ट अलग-अलग चलाए गए थे। लोक मित्रा था जो जयपुर के लोग हैं उनके लिए, और जन मित्रा था झालावाड़ डिस्ट्रिक्ट के लोगों के लिए। ये अर्बन और रूरल पॉपुलेशन को इंफॉर्मेशन देता था जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम की। तो ये भी क्या है, प्रोजेक्ट याद करना है आपको, कोई से भी तीन चार याद कर लो। ई सेवा, मजा आ रहा नहीं आ रहा, सब कोचिंग वाले यहीं से चुरा रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ, ये मेरे नोट्स नहीं है, मत सोचना कि मैं कह रहा हूं मेरे नोट्स चुरा रहे हैं, एआरसी से चुरा रहे हैं। कानों को सही से सुनना, ठीक है। The project is design is provided by the government of the citizen, e business to the citizen, twin city integrated network, Hyderabad और सिकंदराबाद, इनको ट्विन सिटी बोलते हैं। यहाँ पे क्या किया गया था, ये प्रोजेक्ट चलाया गया था, समझ में आया। तो ये सारे प्रोजेक्ट हमने देख लिए। e-governance का पार्ट नंबर वन खत्म। अभी भी e-governance खत्म नहीं हुआ है, दो पार्ट और आएंगे, e-governance भी ढाई सौ तीन सौ पेज का दे रखा है इनमें, और उसमें से मैं छाट छाट के लेके आऊंगा अपना समय लगा के, ठीक है, और फिर जो है आपको अगली क्लास कराऊंगा। अब किसी बच्चे को कोई परेशानी हो तो बताइए, क्लियर? ठीक है, वो भाई साहब हैं जो इनको पंद्रह दिन हो गया है, अभी तक उनको समझ में नहीं आ रहा कि Unacademy पे चल क्या रहा है। ठीक है सर, नोट्स कैसे बनाए? देखो जैसे आज हमने पढ़ाया, अब मैं अगर आपसे बोलूं कि मुझे डेढ़ पन्ने में इसकी आ, समरी चाहिए, एक minute, class time is up to extend class time on the timer, timer कहाँ है, टाइमर कहाँ है, अरे मर गए, क्लास बंद हो जाएगी नहीं तो। ये टाइमर कब से लगने लग गया है, आज आजकल से ही आया ये नया कॉन्सेप्ट आ गया है। अच्छा चलो, मैसेज आ गया होगा आपके पास स्क्रीन में, आया क्लास एक्सटेंडेड बाई थर्टी आ गया? नहीं आया, मतलब पांच दस मिनट में खत्म हो जाएगा, आ गया होगा, चलो कोई बात नहीं। सर आज बहुत बड़ा बद, बदला है ऐप, अच्छी बात है। चलो मैं क्या समझा रहा था आपको, अरे मैं क्या समझा रहा था यार, मेरे को भुलवा दिया। मैं क्या बता रहा था आप लोगों को, हाँ नोट्स कैसे बनाए। तो मैंने जो भी आज पढ़ाया है इसके आपको सिनॉप्टिक नोट्स बनाने हैं, जैसे कि पांच मॉडल, पांच मॉडल के नाम लिख सकते हो, ठीक है, एक छोटे से पेज में। फिर e-governance की उत्पत्ति 1970 डिपार्टमेंट 1977, ठीक है, क्या बना था आपका 77 में, जल्दी बताओ क्या बना था 77 में, एनआईसी। फिर 89 में क्या बना था, समथिंग कुछ था। फिर उसके बाद 1999 में क्या था, मिनिस्ट्री आ गई थी। और 2000 में क्या आ गया था, टेन सूत्री प्रोग्राम आ गए थे। इस इतना लिखने में क्या होगा, कुछ बिगड़ा नहीं बिगड़ा। फिर उसके बाद एक कागज में लिख दो बेनिफिट इंटरनली और एक्सटर्नली, तीन चार कीवर्ड, तीन चार कीवर्ड हो गया। अभी भी एक पेज नहीं भरा है आपका। फिर उसके बाद आपको क्या लिखना है, e-governance क्या है वो स्मार्ट लिख देना है, क्लियर। और वो एपीजे अब्दुल कलाम की कुछ कीवर्ड लिख देने हैं। आज का चैप्टर खत्म, समझ में आया, क्लियर। तो ऐसे आपको सिनॉप्टिक नोट्स बनाने हैं एआरसी के, सारी क्लासों के। और जो अभी नए बच्चे आए उनकी 16-17 क्लास छूट चुकी हैं, तो अगेन मेरी प्रोफाइल में जाना, Mukesh Kumar Singh special class, special class को सी ऑल करना, हेडिंग जिस जहां पे एआरसी रिपोर्ट दिखे सबको निपटा दो दिवाली की छुट्टी तक, समझ में आया। और ऐसी प्रीलिम्स में हमने क्या कर रखा है, प्रीलिम्स में आपको क्या करना पड़ेगा, Mukesh Kumar Singh प्लस कोर्स, और प्लस कोर्स का कौन सा कंप्लीटेड कोर्स में होगा कि ये किस में होगा मुझे नहीं पता, या तो कंप्लीटेड में पढ़ा होगा इंडियन इकोनॉमी, या तो करंट में पढ़ा होगा ऑनगोइंग में, वहां पे जाके इंडियन इकोनॉमी खत्म कर देना है। प्रीलिम्स में केवल अभी तक मैंने इंडियन इकोनॉमी पढ़ाया है। अगर आप मेरी प्रोफाइल में जाके कुछ और प्रीलिम्स का इकोनॉमिक्स या ज्योग्राफी या साइंस एंड टेक कर रहे हो तो समझ लेना पुराने साल वाला है, उसको नहीं करना है। इस साल के बच्चों के लिए मैंने इंडियन पॉलिटी ही पढ़ाया है, ठीक है ना।
क्लियर? और वही आपको कवर करना है, पूरा आपका छूटा हुआ है। और जब तक उसको करोगे तब तक ये महीना निकल जाएगा, फिर दिसंबर से हम क्या कर देंगे, ज्योग्राफी लगा देंगे, क्योंकि मेंस वाले बच्चे हमारे पास बहुत सारे हैं, ठीक है, भगवान की दुआ से, और उनका पेपर 21 जनवरी को है, इसलिए हम इतनी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं। और आप लोग की प्रीलिम्स की डेट भी नहीं आई, तो इन्हीं के साथ लगे हाथ आप 2020 के जो बच्चे मेंस की तैयारी कर रहे हैं, इसी के साथ एक बार मेंस की तैयारी करो। अब एक बार 2021 में फिर से मेंस की क्लासें आएंगी, फिर आप बैठोगे, यानी कि क्या है, आप दो बार पढ़ जाओगे मेंस, दो बार पढ़ जाओगे सोशोलॉजी ऑप्शनल, दो बार पढ़ जाओगे प्रीलिम्स, सिलेक्शन कैसे नहीं होगा? क्या मेरी बात समझ में आ गई? क्लियर? ठीक है ना? तो अपने आप को रेडी करो। क्लियर? हाँ, 2021 दिखा रहा है, वही वाला है वो, समझ में आ गया? क्लियर? अब वो भाई हैं जो पूछ रहे थे, मैंने उनको रोकने के लिए बोला था, अगर वो हैं तो बताइए। चलो वो लगता है नहीं है तो फिर Unacademy में कुछ भी नहीं बदला है, है ठीक है भैया। आपका है हिंदी माध्यम, ठीक है। बालकृष्ण जी आप अभी नए हो, 15 दिन हुए हैं आपको आए हुए, एकदम फ्रेशर हो, ठीक है। 2021 की तैयारी करना चाहते हो आप, ठीक है। 2021 की तैयारी के लिए आपको पता है एक प्रीलिम्स की चीज होती है, एक मेंस की चीज होती है, एक इंटरव्यू की चीज होती है, ठीक है ना। प्रीलिम्स के जितने भी सब्जेक्ट होते हैं उनकी सारी क्लासेस है यहाँ पे, मेंस के जितने सब्जेक्ट होते हैं उनकी सारी क्लासेस हैं, इंटरव्यू की जितनी भी है उनकी सारी क्लासेस हैं, ठीक है। तो आप बोलोगे कि सर की क्लासेस हैं तो क्या करें? क्लासेस वो हैं जो बच्चों को रैंक दिलाती हैं। 2017 में डीवाई कलेक्टर और डीवाई एसपी अगर को हम मिला दें तो टोटल 16 बच्चे क्वालिफाई कराएं अपने दम पे। 2018 की बात करा दें तो अभी आपने एक रैंक 3 सुनी होगी, रैंक 4 सुनी होगी हिंदी मीडियम वालों की आपकी, ठीक है। और वो इन्हीं बच्चों की क्लास का बच्चा था, इन बच्चों से आप क्रॉस करके पूछ भी सकते हो। ये क्या है, Unacademy प्लस है, समझ में आया? ये सब Unacademy प्लस के बच्चे थे। 2018 में दो बच्चे ऐसे हैं जो पहले अटेम्प्ट से बने हैं और दोनों जो है एक ही पोस्ट में बने हैं। उनका नाम है आपका, क्रॉस चेक भी कर लो आप, उनसे पूछ भी लो जब भी मिले कभी जिंदगी में, ठीक है। एक का नाम है अनिल और एक का नाम है आयुष, ठीक है। दोनों के दोनों जो है आपके आबकारी अधिकारी यानी कि एक्साइज इंस्पेक्टर बने हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में, क्लियर। वो भी इसी क्लास के बच्चे थे। मैंने एक स्पेशल क्लास मेरे, मेरे प्रोफाइल में जाना, Mukesh Kumar Singh, स्पेशल क्लास को सी ऑल करना, उसमें मैंने एक स्पेशल क्लास ली है कि कितने बच्चे 2018 में मुकेश सर के नोट्स से या क्लास से क्वालिफाई हुए हैं। उन सबकी फोटो लगाई हुई है, उन सब के कमेंट लगाए हुए हैं और उन सबकी आंसर राइटिंग लगा रखी है कि किस तरीके से वो आंसर करते थे, जिससे कि किसी को ये ना लगे कि ये फेंक रहा है, समझ में। जैसे कि अभी आपने लिखा कि यस यस सर मैं उपस्थित हूं, तो ये तक मैंने काट के लगाया कि कब बच्चा क्या क्या कहता था, समझ में आया। अब आ जाओ 2019 की।
अच्छा, कुछ और चीजें भी सोच लो। 2017 में सोशल वर्क नाम की एक चीज होती थी, पूरे उत्तर प्रदेश में ऑप्शनल में सबसे हाईएस्ट नंबर थे प्रियंका वाजपेयी के, और इस समय कौन है वो? डीवाईएसपी है, ठीक है। और वो क्या थी? हमारी ही स्टूडेंट थी, बड़ी बड़ी कोचिंग अलग, केवल 15-16 बच्चों का बैच था और हाईएस्ट नंबर लगवाए थे, जो बड़ी से बड़ी कोचिंग भी नहीं लगा पाई थी। और 2018 की भी मार्कशीट आई नहीं है, 2018 में भी सोशल वर्क में जो हाईएस्ट नंबर होंगे वो Mukesh Kumar Singh के ही स्टूडेंट के होंगे। और छोड़ो, तो आप सोचोगे पुरानी बातों पे क्या हल्ला मचा रहा है। 2019 की कॉपी चेक हो रही है, ठीक है। 2000 में क्या है, सीटें थोड़ी कम है, 300 सीटें भी हैं कि नहीं है, लेकिन अभी हवा चल रही है। क्यों? क्योंकि 300 सीटों का मुझे पता नहीं कन्फर्म है कि नहीं, लेकिन इसमें भी मैं ये मान रहा हूं कि यहाँ पे इस 2019 में सीट कम होने के कारण क्या है, 20 से लेके 30 बच्चों की इंटरव्यू कॉल आने वाली है। दो सौ बासठ सीट है, ठीक है, तो 20 से 30 बच्चों की इंटरव्यू कॉल, और जो प्योरली प्योरली Unacademy प्लस मेरे स्टूडेंट होंगे, ठीक है। और इससे भी ज्यादा क्या बात करूं, 2019 में टॉप 10 में हम रैंक लेके आ रहे हैं। जिस तरीके से 2018 का रिजल्ट आने से पहले घोषणा करी थी, आप इन बच्चों से पूछ सकते हो। ये नहीं कि जब रिजल्ट आ गया तो मैं घोषणा कर रहा हूं, आप मेरे पुराने वीडियो देख सकते हो, मैंने पहली घोषणा कर दी थी कि इस बार भैया टॉप 5 में रैंक लानी है, और भगवान की दुआ से चौथी रैंक आ गई। और मैं फिर घोषणा कर रहा हूं कि 2019 में टॉप 10 में एक रैंक 100% आनी है। क्यों? क्योंकि हमारे बच्चों का ऑप्शनल बहुत अच्छा गया है और जीएस का paper 1, paper 2, paper 3, paper 4 भी अच्छा गया है, जो मैंने उन्हें पढ़ाया था। उनकी मैं कॉपी भी चेक करता हूं तो मुझे पता है उन बच्चों में कितना दम है। और जो पुराने बच्चे हैं, ठीक है ना, वो थोड़ा तुक्का भी मार सकते हैं मैं किस बच्चे की बात कर रहा हूं, ठीक है ना, क्लियर। बस उसका नाम इसलिए नहीं ले रहा हूं क्योंकि तुम नजर वजर लगा देते हो उसको, वो आप ही के बीच का बच्चा है। टॉप 10 में मैं उसकी रैंक क्या कर रहा हूं, 100% मान रहा हूं, जिस हिसाब से उसने मुझे रिपोर्ट दी है अपने ऑप्शनल की और पेपर 1 2 3 4 की, आपके बीच का बच्चा, समझ में आया। और बिलोंग करता है वो 2017 के बैच के, 2017 में नहीं हुआ उसका, 18 में नहीं हुआ, लेकिन 19 में इस बार उसका हो रहा है, समझ में आ गया। तो मिस्टर ये है Unacademy प्लस, और इसके लिए मात्र हम आपसे कितने रुपए मांग रहे हैं, 7560, वो भी 24 महीने के लिए, जिसमें मैं पूरा आपको प्रीलिम्स पढ़ाऊंगा, मैं ही पूरा मेंस पढ़ाऊंगा, मैं ही इंटरव्यू की क्लासें, और अगर सोशलॉजी ऑप्शनल है तो वो भी मैं ही कराऊंगा। अब इतनी सारी चीजें, और इन लोगों की टेस्ट सीरीज भी, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, मेंस की टेस्ट सीरीज और ऑप्शनल्स की टेस्ट सीरीज पूरे भारत में 7560 रुपए में 24 महीने कौन कराएगा, मुझे उसका नाम बता दो। यहाँ एक फर्जी फर्जी टेस्ट सीरीज जो है यूट्यूब पे चलते नौ नौ हजार रुपए की, समझ में आया, क्लियर।
तो वो भाई साहब है, ये है अनअकैडमी प्लस के क्या चेंज होना, जो मैंने पिछले दो साल में चेंज करा है अपने बलबूते पे। समझ में आया? और किसके सहयोग से? आप लोगों के सहयोग से, कि आप लोग पेपर देने जाते हो, एग्जाम में बैठते हो और लिखते हो जो मैं पढ़ाता हूं, उसके बाद रैंक लगती है। समझ में आ गया? क्लियर? अब ये मत बोलना कि सर आप हिंदी मीडियम के हो, तो भैया रैंक फोर भी प्योर हिंदी मीडियम की थी, भाई का ऑप्शनल भी प्योर हिंदी मीडियम वाला संस्कृत नाम का ऑप्शनल था। समझ में आया? और वो भी टिका रहा, यानी कि जब भी मैं पढ़ा रहा हूं, मेरे नोट्स की पीडीएफ तो इंग्लिश में है, लेकिन अगर आप उसकी तरह मेहनती इंसान हो तो जो मैं क्लास में बोल रहा हूं वो हिंदी में ही बोल रहा हूं, आप भी नोट्स बना सकते हो। और इसमें कितने सारे बच्चे हिंदी मीडियम के हैं जो नोट्स बना रहे हैं, जो चेक करा रहे हैं। एक आध हिंदी मीडियम की कॉपी लगा के मैं दिखाता हूं आपको। भैया इसमें हिंदी मीडियम कौन है? हरिओम भाई आप हिंदी मीडियम के हो? अ, संध्या, संध्या आप हिंदी की थी इंग्लिश की थी? एक चीज मैं अब दिखाऊं आपको, अ, देखो भैया हिंदी मीडियम के नोट्स देखो, यही बच्चे देखो क्लास में कैसे बना रहे हैं। ये, ये बैटरी लो हो रही है, बैटरी लो से पहले क्लास खत्म कर देंगे, टेंशन मत लो। इन्होंने इंडिया मालदीव रिलेशनशिप पे बनाए हैं। ये जो मैंने यूट्यूब पे द हिंदू की क्लास ली थी और द हिंदू इंग्लिश में आता है। अब मेरे प्यारे भाई बताओ, ये कहीं से कहीं तक आपको लग रहा है कि इंग्लिश मीडियम से कमजोर है नोट्स? पढ़ो आराम से, ठीक है, कहीं से कहीं तक लग रहे हैं। ये है हमारी क्लास के बच्चे। केवल आपको डराया जाता है कि वहां भैया इंग्लिश मीडियम की क्लास होती है ना, अगर वहां बच्चा चाहे तो इतने खतरनाक नोट्स बना सकता है। मेरे प्यारे भाई क्लास के बाद आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हो, एक बार ये पढ़ के देखना, या उन बड़ी-बड़ी कोचिंगों से चेक करवाना कि इंडिया मलेशिया, सॉरी इंडिया और मालदीव के रिलेशनशिप में इस बच्चे ने किस लेवल का लिखा है, आपको अपना भी पता चल जाएगा। समझ में आ गया? यह है हिंदी मीडियम हमारा। क्लियर? तो बालकृष्ण जी जब भी मन करे, जब लगे कि हाँ मेहनत करने वाला हूं, तो अनअकैडमी प्लस पे आ जाना। Referral code MKSLIVE ही होना चाहिए और बारह या चौबीस महीने के लिए ही जुड़ने चाहिए हो। अगर आप तीन महीने या चार महीने के लिए सोच रहे हो तो भैया बिल्कुल ज्वाइन मत करो। क्यों? क्योंकि पूरा पढ़ाता हूं, पूरी जिम्मेदारी से पढ़ाता हूं, ठीक है। तब मेरा रेफरल कोड यूज मत करना, बाकी कुछ भी कर लेना। अगर मेरे पास आओगे तो सात घंटे रोज पढ़ने का कमिटमेंट या बारह या चौबीस महीने जो भी चुनो, और बारह और चौबीस महीने की फीस में मात्र बारह सौ रुपए का अंतर है, तो मेरे ख्याल से आपको चौबीस महीने का चुनना चाहिए। और इस फीस से मेरा कुछ मतलब नहीं है, ये मत सोचना कि इस फीस से इनका कुछ कमीशन वमीशन है। इस फीस से मतलब यह है कि अगर आप ये रेफरल कोड यूज करते हो तो आप अपनी नैतिक जिम्मेदारी मेरे को देते हो, बस वो नैतिक जिम्मेदारी लेने के लिए है ये, बस, और, और किसी चीज के लिए नहीं है। क्लियर? समझ में आ गया? सर प्लीज एक बार आप पढ़ लो, मेरी बैटरी जो है लैपटॉप की दो या तीन परसेंट बची है, वो कभी भी खत्म हो सकती है, तो मैं बिल्कुल चेक कर लूंगा अगली वाली क्लास में, ठीक है ना। आप दोबारा नोट्स लगा देना।
आज की क्लास के लिए सॉरी कि मैं चेक नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो भैया बालकृष्ण जी, इससे ज्यादा मैं बता नहीं सकता, क्रॉस चेक यूट्यूब पे कर लो कि Mukesh Kumar Singh मेरा नाम है, नाम लिख देना और कुछ टॉपरों के नाम लिख देना, कुछ ई एकेडमी लिख देना, कुछ एसडीएम लिख देना, आपको दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। खुद डीएम, एसडीएम और डिप्टी कलेक्टर और डीवाईएसपी जब खुद बोलेंगे कि हमने उनके वहां से पढ़ा, तब आपको थोड़ा बहुत क्या हो जाएगा, फायदा हो जाएगा, ठीक है ना। पंद्रह दिन हुए हैं, इसलिए जो है मैं आपको ऐसा समझा रहा हूं कि अब आ सकते हो तो फायदा हो जाएगा, अदरवाइज आपकी सोल मर्जी। Thank you very much. और इस रेफरल कोड में भी टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है, सब समझ में आया, क्लियर? तो अगर आप मेरे से पढ़ना चाहते हो तो इससे इससे आए। बाकी जो है हम अब कल मिलेंगे, कल सुबह कोई क्लास नहीं होगी, सुबह होगी तो नौ बजे हो जाएगी जल्दी, यानी दोपहर वाली क्लास सारी कब जाएंगी, रात के नौ बजे, ठीक है। तो तैयार रहना क्लास के लिए। Thank you very much, have a good day, God bless you.